नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel ITI 360 degrees में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि 4th merit list कब तक आ सकती है और साथ में ही 4th merit list आप कहां पर देखेंगे, कहां से आप उसको देख सकते हैं कि मेरा नाम आया है नहीं आया है। तो सबसे पहले मैं तो आपको ये बता देना चाह रहा हूँ, जो 4th merit list है वो Official website पर नहीं आती है। जो 1 2 3 तीन मेरिट लिस्ट तक हैं वो Official website पे आती हैं। चौथी मेरिट लिस्ट है वो Official website पे नहीं आती है। तो मैं आपको बता देता हूँ जो चौथी मेरिट लिस्ट है वो कहाँ से आप देख सकते हैं, अपना नाम कैसे चेक कर सकते हैं, मेरा नाम आया है कि नहीं आया है। तो आप जिस कॉलेज में अप्लाई किए हैं, अगर आप एक कॉलेज में अप्लाई किए हैं तो उस कॉलेज में जाएंगे, वहाँ पर 4th merit list display होगी। कब डिस्प्ले होगी उसको मैं थोड़ी देर में बताऊंगा। और साथ में ही अगर आपने एक से ज़्यादा कॉलेज में अप्लाई किया है तो आपको एक से ज़्यादा कॉलेज में जाके देखना पड़ेगा कि मेरा नाम आया है मेरिट लिस्ट में या नहीं आया है 4th merit list में। 4th merit list कब आ सकती है और लिस्ट कब डिस्प्ले होगी, तो जो 4th merit list है 3rd merit list के लगभग लास्ट एडमिशन के लगभग 7 दिन बाद या 8 दिन बाद आती है।
तो 3rd merit list में एडमिशन लेने की लास्ट डेट है वो 6 नवंबर है, तो इसमें लगभग 8 दिन जोड़ दीजिए तो ये 14 नवंबर तक बनता है। तो फिलहाल 14 में त्यौहार है दिवाली का, तो दिवाली में 1-2 दिन और आगे बढ़ सकती है मेरिट लिस्ट।
तो 15 के बाद ही लगभग आएगी, 16 17 तक 18 तक खिंच सकती है, क्योंकि दिवाली के फंक्शन के चक्कर में तो जो है मेरिट लिस्ट 1-2 दिन डिले हो सकती है। तो फिलहाल अभी कोई कंफर्म डेट नहीं है, फिलहाल वो 15 के बाद ही आएगी, 15 नवंबर के बाद ही जो है वो मेरिट लिस्ट डिस्प्ले होगी। तो कब होगी, जब भी होगी उससे एक दिन पहले हमारे यहाँ गवर्नमेंट का आदेश आ जाता है। आपको तीनों मेरिट लिस्ट में मैंने एक दिन पहले गवर्नमेंट का ऑर्डर दिखाया था, तो जैसे ही गवर्नमेंट का ऑर्डर आता है तो मैं एक दिन पहले आपको सूचित करूंगा। आप जाके दूसरे दिन आराम से जाके अपने कॉलेज में जिसमें आपने अप्लाई किया है वहां पर जाके अपना जो नाम है वो मेरिट लिस्ट में चेक कर सकते हैं। वहां पर दूसरे दिन जो है लिस्ट डिस्प्ले हो जाएगी। साथ में मैं उस पर और भी ज़रूरी जानकारी बताऊँगा। जैसे ही वो लेटर आ जाता है उसमें ये भी लिखा होगा कि लास्ट डेट कब है एडमिशन लेने की, ये सारी चीज़ें उसमें मेंशन होंगी, कितनी वैकेंट सीट है वो सारी चीज़ें मेंशन होंगी, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। साथ में ही सेकंड जो 3rd merit list का एडमिशन है 6 नवंबर अभी लास्ट डेट है फ़िलहाल। तो साथ में ही जो न्यू आवेदन का फॉर्म है वो 9 तारीख तक ओपन होने की संभावना है फ़िलहाल, जब भी होगा तो उसकी भी मैं इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा। और सीट मैट्रिक्स भी आती है कि कितनी सीट ब्लैंक रह गई हैं किसी आईटीआई में, खाली रह गई हैं, तो वो भी जैसे ही सीट मैट्रिक्स का लिंक एक्टिवेट होता है तो वो उसकी भी जानकारी मैं आपको दूंगा। तो अभी फ़िलहाल जो 4th merit list में बहुत सारी जानकारी आपको देना बाकी है, क्योंकि बहुत सारी जानकारी इसमें Official website पे डिस्प्ले नहीं की जाती है। आपको पता ही है 4th merit list जो है वो कॉलेज की तरफ से बनाई जाती है, परिषद से बन के ये मेरिट लिस्ट नहीं आती है। कॉलेज का जो नोडल कॉलेज होता है, जो मेन आईटीआई होता है किसी शहर का, वहाँ पर सारे आईटीआई का एक एक प्रतिनिधि जाता है। जितने फॉर्म उस आईटीआई में अप्लाई किए होते हैं उनको सबको कंपाइल करके जिसके नंबर ज़्यादा हैं उसको पहले नंबर पे प्रेफरेंस दे के, ऐसे प्रेफरेंस दे के आपको एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाती है। एक और भी महत्वपूर्ण जानकारी मैं इस वीडियो में बता दे रहा हूँ कि जो 4th merit list है उसमें कैटेगरी का वेटेज नहीं मिलता है। कैटेगरी का वेटेज मतलब यदि कोई एससी का कैंडिडेट है और जनरल का कैंडिडेट है, दोनों को एक ही तरह ट्रीट किया जाएगा। उसमें आपको एससी वालों को कम मेरिट और जनरल वाले की ज़्यादा मेरिट ऐसी नहीं होगा। एससी वाले की भी उतनी ही नंबर काउंट किए जाएंगे जितने जनरल और एससी वाले के किए जाएंगे। तो इसमें कैटेगरी का वेटेज नहीं मिलता है। तो जो छात्र जनरल कैटेगरी में बिलोंग करते हैं उनके लिए ये बहुत ही अच्छी बात है, उनको अब कम नंबर पे भी सिलेक्शन मिल सकता है। तो फिलहाल जो दो क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में उठाए थे कि 4th merit list कब आ सकती है, तो 4th merit list है वो दिवाली के बाद ही आएगी फ़िलहाल, और 16, 17, 18 के करीब करीब में आ जाएगी। जब भी आएगी एक दिन पहले हमारे पास लेटर आएगा, मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। 4th merit list official website पर डिस्प्ले नहीं होगी, आपने जिस कॉलेज में अप्लाई किया है उसी कॉलेज में लिस्ट डिस्प्ले होगी, वहीं जाके आपको देखना पड़ेगा। और यदि आपका नंबर आ जाता है तो आपको एडमिशन लेना होगा। एडमिशन की जो प्रक्रिया है वो पहली, दूसरी और तीसरी में जो थी वही एडमिशन की प्रक्रिया चौथी में भी रहेगी। तो आशा करते हैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बहुत सारी जानकारी मिल गई होगी। फिर भी आपके कोई कन्फ्यूजन रह जाते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपको उत्तर देने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। साथ में ही वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों में और अपने रिलेटिव में इसको फॉरवर्ड करिए ताकि 4th merit list का लाभ ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे उठा पाएँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।